स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से XPclasses में। मैं चेतन प्रताप आज आपके लिए लेकर आया हूँ कक्षा 11 में हिंदी में गद्य के अंतर्गत राय कृष्णदास द्वारा लिखित एक निबंध जिसका शीर्षक है Anand Ki Khoj Pagal Pathik। बहुत अच्छा चैप्टर है। तो वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन भी ऑन कर लें जिससे हम आगे जो भी वीडियो दें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और आप उस वीडियो का लाभ उठा सकें। तो चलिए शुरू करते हैं चैप्टर से। मैं चेतन प्रताप एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं XPclasses में। Anand Ki Khoj Pagal Pathik, इसको दो शीर्षक में बांटा गया है। आनंद की खोज एक अलग ले लिया है, हालांकि दोनों चैप्टर एक ही है, और पागल पथिक अलग। आनंद की खोज का मतलब आनंद की खोज, और पागल पथिक, पथिक का अर्थ होता है जो रास्ते में चलता है, राहगीर। ठीक, इसके दो अर्थ भी ले सकते हैं। एक पथिक वो भी होता है जो किसी लक्ष्य को पूरा करने के लिए मेहनत करता है, आगे बढ़ता है। चले देखें जरा आनंद की खोज। आनंद की खोज में मैं कहाँ कहाँ ना फिरा, क्वेश्चन मार्क। अब लेखक के यहाँ कहने का अर्थ है कि मनुष्य जो होता है, हम हर चीज़ में कोई भी काम करते हैं तो केवल आनंद के लिए करते हैं कि हमको उससे प्रसन्नता मिले, खुशी मिले, है ना। तो लेखक कहता है कि आनंद की खोज में मैं कहाँ कहाँ ना फिरा, कि आनंद की खोज के लिए मैं कहाँ कहाँ नहीं फिरा, यानी मैंने सब जगह कोशिश की कि मैं मुझे आनंद मिले हर चीज़ में। यानी कहने का मतलब यह है कि मनुष्य आनंद की खोज में कहाँ कहाँ नहीं घूमता, क्या क्या नहीं करता दुनिया में, है ना। तो मनुष्य आनंद की ही खोज में लगा रहता है। तो लेखक कहता है कि मनुष्य जो भी करता है केवल आनंद के लिए करता है। आनंद की खोज में मैं कहाँ कहाँ ना फिरा, सब जगह से मुझे उसी भांति कलपते हुए निराश लौटना पड़ा जैसे चंद्र की ओर से चकोर लड़खड़ाता हुआ फिरता है। यानी चंद्रमा की तरफ जब चकोर दौड़ता है तो चंद्रमा को पाने की लालसा में दौड़ता है, लेकिन वहाँ तक उतनी ऊंचाई तक नहीं पहुँच पाता, तो लड़खड़ाता हुआ जैसे फिरता है ना इधर उधर, वैसे ही मैं आनंद की खोज में इधर उधर फिरा, लेकिन आनंद मुझे कहीं भी नहीं मिला। तो सब जगह से मुझे उसी भांति कलपते हुए, कलपते हुए माने व्याकुल होती हुई, है ना, यानी निराश ही लौटा, कलपता रहा। सब जगह से मुझे उसी भांति कलपते हुए निराश लौटना पड़ा जैसे चंद्र की ओर से चकोर लड़खड़ाता हुआ फिरता है। मेरे सिर पर कोई हाथ रखने वाला ना था और मैं रह रहकर यही यही बिलखता कि जगन्नाथ के रहते भी मैं अनाथ कैसे रहता हूँ, क्या मैं जगत के बाहर हूँ। अब लेखक आगे कहते हैं कि मेरे सिर पर कोई हाथ रखने वाला ना था, यानी कोई ऐसा नहीं था जो मुझ पर हाथ रख सके, अर्थात मेरा कोई मार्गदर्शक नहीं था।
और मैं रह रहकर यही बिलखता कि जगन्नाथ के रहते भी मैं अनाथ कैसे रह सकता हूँ। यानी भगवान का एकमात्र सहारा था कि भगवान के रहते भला मैं कैसे अनाथ रह सकता हूँ। क्या मैं जगत के बाहर हूँ? अब क्या मैं जगत के बाहर हूँ का अर्थ ये है कि लेखक संदेह उत्पन्न करता है ईश्वर पर, क्या ईश्वर मैं तेरी प्रकृति में नहीं हूँ क्या? कहा जाता है कि सब जगह सब पर तेरी नज़र है, सब पर तेरा कृपा है, हाथ है, तो क्या मुझ पर कृपा नहीं? क्या मैं तेरे जगत से बाहर हूँ? आगे देखें, मुझे यह सोचकर अचरज होता कि आनंद कंद मूलक इस विश्व बल्लरी में मुझे आनंद का अणुमात्र भी न मिला। आनंद कंद मूलक कि ये संसार जो है वो आनंद की ही एक रचना है। तो इस विश्व बल्लरी में यानी संपूर्ण संसार में मुझे आनंद अणुमात्र भी ना मिला, माने थोड़ा सा भी आनंद मुझे प्राप्त नहीं हुआ। ये मैं सोचकर बड़ा अचरज मुझे होता है, आश्चर्य होता है। हाँ, आनंद के बदले रुदन और सोच परिशोधित परिपोषित कर रहा था, यानी आनंद के बदले मुझे सोच मिला और परिसोचित कर रहा था, परिपोषित कर रहा था, माने केवल मैं विचार में ही लगा रहा, मुझे आनंद कहीं ना मिला दुनिया में। यानी मनुष्य क्या होता है, पूरी जिंदगी भर आनंद खोजता है और पूरी जिंदगी भर आनंद खोजने के कारण अब उसे आनंद कहीं मिलता तो है नहीं, तो निराश होता रहता है, हमेशा निराश बना रहता है अपने जीवन से, और उस वो सोचता है कि काश मुझे कुछ प्राप्त हो सकता है, लेकिन मनुष्य को होता नहीं है प्राप्त कुछ भी। यानी हमेशा एक सोच बना रहता है उसको, हमेशा वो सोच में ही डूबा रहता है कि आखिर ऐसा मेरे साथ कैसे हो सकता है कि मुझे केवल इतनी सारे परिश्रम के बावजूद भी मुझे कुछ न मिला। तो ये मनुष्य की खोज है जो दुनिया में चलती रहती है, केवल वो आनंद ही आनंद खोजता रहता है, लेकिन उसको मिलता नहीं। सब जगह आनंद की खोज करता है वो, हर चीज़ में, जिस काम को करता है उस काम में, है ना, लेकिन आनंद की कहीं उसको हवा भी नहीं लगती, उसको थोड़ा सा कण भी महसूस नहीं, अणु मात्र भी आनंद नहीं मिला। अब लेखक यहाँ बड़े सोच में बात कर रहा है, बड़े रुदन में, आनंद के बदले रुदन मिला और सोच मिली, अर्थात चिंता मिली उसको, है ना। आगे देखें, आगे लेखक कहते हैं अंत में मुझ मुझसे रहा ना गया। लेखक कहता है अंत में मुझसे रहा ना गया, मैं चिल्ला उठा, आनंद आनंद कहाँ है आनंद, हाय तेरी खोज में मैंने व्यर्थ जीवन जीवन गंवाया। लेखक कहता है कि आनंद की खोज में मैंने व्यर्थ ही जीवन गंवाया। बाह्य प्रकृति ने मेरे शब्दों को दोहराया। अब लेखक कहता है जब मैंने ये चिल्ला के कहा तो बाह्य प्रकृति ने मेरे शब्दों को दोहराया, अर्थात मेरी गूंज हुई, माने शब्द मेरे गूंजे वापस मुझ तक लौटे, किंतु मेरी आंतरिक प्रकृति स्तब्ध थी। लेकिन जो मेरी आंतरिक प्रवृत्ति थी वो स्तब्ध थी, माने वो मौन थी। मेरी आंतरिक प्रकृति, मेरा अंतर्मन मौन था।
अतएव मुझे अतीव आश्चर्य हुआ, अतः मुझे अतीव आश्चर्य। अब यह अंतर मन मौन था, इसका मतलब ये नहीं है कि अंतर से कोई आवाज़ नहीं आई, कोई प्रेरणा, कोई सांत्वना नहीं आई, है ना। अतएव मुझे अतीव आश्चर्य हुआ, यानी बहुत, अतीव माने बहुत ज़्यादा आश्चर्य हुआ। पर इसी समय ब्रह्मांड का प्रत्येक कण सजीव होकर मुझसे पूछ उठा, क्या कभी अपने आप में भी देखा था? यानी लेखक कहता मेरे मन से तो कोई आवाज़ नहीं आई, लेकिन ब्रह्मांड का प्रत्येक कण मुझसे ये सजीव होकर बोलने लगा। एहसास हुआ लेखक को ये कि क्या कभी अपने आप में भी देखा है आनंद, कि अंदर झांका है कभी? मैं अवाक था, अर्थात मैं, लेखक कहता है मैं चुप हो गया, बोल नहीं सका कुछ मैं ज़्यादा। सच तो यह है, जब मैंने उसी विश्व के एक अंश अपने आप तक में ना खोजा था, तब मैंने यह कैसे कहा कि समस्त सृष्टि छान डाली। लेखक कहता है कि मनुष्य आनंद खोजता है लेकिन आनंद मिलता नहीं, और फिर कहता है दुनिया में आनंद नहीं। अब दुनिया को तो दोष दे दिया, लेकिन क्या स्वयं के अंदर झांका है? लेखक कह रहा है मैंने पूरे विश्व को तो कह दिया, दोष लगा दिया, लेकिन क्या मैंने स्वयं को झांका है? अर्थात मैं ये तो कह रहा हूँ कि सृष्टि तो मैंने छान ली, अर्थात पूरे संसार में देख लिया, कहीं आनंद नहीं, लेकिन क्या मैंने स्वयं को देखा, अपने अंदर झांक के देखा? जो वस्तु मैं ही अपने आप को न दे सका, लेखक कहता है कि आनंद मैं दूसरे में खोज रहा हूँ, लेकिन मैं वो आनंद स्वयं को ही ना दे सका, तो वह भला दूसरे मुझे क्यों देने लगे, भला फिर दूसरी चीज़ों से मुझे क्यों मिलने लगा आनंद। परंतु यहाँ तो जो वस्तु मैं अपने आप को न दे सका था वह मुझे अखिल ब्रह्मांड से मिली। लेखक कहता है कि जो वस्तु मैं अपने आप को न दे सका था वो मुझे अखिल ब्रह्मांड से लेखी मिली, जो मुझे अखिल ब्रह्मांड से ना मिली थी वह अपने आप में मिली। अब लेखक कह रहा है कि जो मैं अपने आप को न दे सका वह मुझे ब्रह्मांड से मिली, और जो मैं अखिल ब्रह्मांड से ना मिली वह मैं मुझे अपने आप में मिली। यानी लेखक का यहाँ अर्थ समझें, यदि हम आनंद बांटेंगे, संसार को बांटेंगे तो ही हमें आनंद मिलेगा। एक अर्थ ये है। दूसरा अर्थ ये, इसका अर्थ ये हुआ कि जो मुझे अखिल ब्रह्मांड से ना मिली वह मैं अपने आप अपने आप में मिली। यानी जो खुद आनंद चाहिए तो अंदर में डूबो। यदि और हम स, ए, मतलब कहने का मतलब यहाँ दो विरोधी चीज़ें कही हैं लेखक ने। पहली चीज़ कही है कि अगर आनंद चाहिए, अंतर में आनंद चाहिए तो बाहर आनंद बांटना पड़ेगा, तभी अंतर में आनंद आएगा। आगे देखें, अब दूसरा जो इसका शीर्षक है इसी का पार्ट, पागल पथिक। पागल पथिक, अब इसमें लेखक क्या कहते हैं समझें। पागल पथिक, मैंने पूछा, पथिक मैंने पूछा, यानी स्वयं को पथिक कहते हैं। जीवन में व्यक्ति का एक लक्ष्य होता है, उस लक्ष्य की पूर्ति के लिए जब हम प्रयास करते हैं तो उस लक्ष्य के मार्ग के हम पथिक कहलाते हैं। तो लेखक कहता है पथिक, मैंने पूछा तुम कहाँ से चले हो और कहाँ जा रहे हो, यानी कहाँ जन्म हुआ था और कहाँ जा रहे हो, यानी लक्ष्य क्या है, किस ओर जा रहे। तुम्हारी यात्रा तो लंबी मालूम पड़ती है क्योंकि तुम्हारा तन सूख कर काटा हो रहा है।
अब तन सूख कर कांटा हो रहा है, यानी जीवन के अंतिम पड़ाव पर लेखक पहुंच गया, ये अर्थ है इसका। तुम्हारी यात्रा तो लंबी मालूम पड़ती है, ऐसे लगता है कि तुम्हारी यात्रा बहुत लंबी है और तुम्हारा तन सूख कर कांटा हो रहा है और उस पर फटा वस्त्र तुम्हारे विदीर्ण हृदय की साख भर रहा है, माने पहचान दे रहा है। यानी जो तुम्हारे फटे वस्त्र हैं वो ये इस बात की पहचान दे रहे हैं कि तुम्हारा जो हृदय है वो विदीर्ण है, अर्थात टूटा हुआ है, तुम दुख से हारे हुए हो, श्रम से हार कर तुम्हारे पैर फूट फूट कर रक्त के आंसू रो रहे हैं और तुम्हारे पैर भी फूट फूट कर रक्त के आंसू रो रहे हैं। अर्थात लेखक के कहने का अर्थ है कि तुमने जीवन में परिश्रम बहुत किया लेकिन मिला जुला कुछ नहीं। तो ये तुम्हारे पैर जो हैं, थके हुए पैर, श्रम से हार कर, श्रम माने थकावट, कि परिश्रम से हार कर, यहाँ परिश्रम, श्रम का मतलब परिश्रम, परिश्रम से हार कर तुम्हारे पैर फूट फूट कर रक्त के आंसू रो रहे हैं। यह बात क्या है, माने माजरा क्या है, अर्थात अर्थात तुम कहाँ से चले हो, कहाँ जा रहे हो, लेखक का ये कहने का अर्थ है। उसने दैन्य से दांत निकालकर उत्तर दिया। अब लेखक कहता है कि जब मैंने प्रश्न किया पथिक से, यानी स्वयं से, ये अर्थ है, ठीक, या किसी व्यक्ति को भी मान सकते, कोई दूसरा पथिक भी ले सकते हैं। तो उसने दैन्य से माने गरीबी से दांत निकाल कर उत्तर दिया, बंधु मैं अपना मार्ग भूल गया हूँ। इस संसार के बाहर एक ऐसा स्थान है जहाँ इसके सुख और विलास की समस्त सामग्रियाँ तो अपने पूर्ण सौंदर्य में मिलती है, पर दुख का वहाँ लेस नहीं है। अब लेखक यहाँ सूक्ष्म जगत की बात कर रहा है, मरने के बाद की बात, जहाँ ईश्वर का राज्य है वहाँ इस संसार के बाहर एक ऐसा स्थान है जहाँ सुख और विलास की समस्त सामग्रियां हैं, यानी हर चीज़ है स्वर्ग में, पूर्ण सौंदर्य में मिलती है, पर दुख का वहाँ लेस भी नहीं है, माने थोड़ा सा भी दुख नहीं है। मेरे गुरु ने मुझसे उसका ठीक पता बताया था और मैं चला भी था उसी पर, किंतु मुझसे ना जाने कौन सी भूल हो गई कि मैं घूम फिर कर बार बार यहीं आ जाता हूँ। अब यहाँ लेखक दार्शनिक बात कर रहे हैं कि गुरु ने तो मुझे वो आनंद पाने का मार्ग बता दिया था, ईश्वर तक पहुँचने का, लेकिन मैं चला भी उसी मार्ग पर था, लेकिन मार्ग भटक गया, भूल गया, और फिर मैं घूम घूम कर बार बार फिर वहीं यहीं आ गया, आ जाता हूँ। यानी लेखक यह कहने का प्रयास कर रहा है कि व्यक्ति जो है, मनुष्य का जो जन्म है वो ईश्वर को पाने के लिए हुआ, वो ईश्वर के मार्ग के पाने के लिए निकलता है, जन्म तो लेता है इसी कार्य के लिए, उद्देश्य उसका यही है, लेकिन वो भूल जाता है अपना उद्देश्य, वो भटक जाता है और बार बार धरती पर आता है, है ना। तभी लेखक कहते हैं बार बार यहीं आ जाता हूँ, जो हो मैं कभी ना कभी वहाँ अवश्य पहुँचूंगा। लेखक कहता है मैं कभी ना कभी वहाँ अवश्य पहुँचूंगा। अब यहाँ आनंद की खोज है तो परमानंद की बात हो रही, ईश्वरीय आनंद की। मैंने सखेद कहा, मैंने दुख भर के कहा, सखेद माने दुख सहित कहा मैंने, क्या कहा, हाय तुम भारी भूल में पड़े हो, भला इस इस विश्व मंडल के बाहर तुम जा कैसे सकते हो। लेखक अब अपनी आप में कहता है, कहता है तुम भारी भूल में पड़े हो, है ना। अब पथिक से ये बात कह रहा, पथिक किसी दूसरे व्यक्ति को भी मान सकते हैं, यानी किसी व्यक्ति को भी यदि आधार लिया जाए तो मान सकते, लेकिन वास्तव में लेखक स्वयं के लिए बात कह रहा है, मैं अपने ही आप से कह रहा है कि हाय तुम भारी भूल में पड़े हो, भला इस विश्व मंडल के बाहर तुम जा कैसे सकते हो, यानी इस संसार के पार जाने का मार्ग ही नहीं है, तुम कैसे जा सकते हो। तुम जहाँ से चलोगे फिर वहीं पहुँच जाओगे, यानी जहाँ से चलोगे वहीं पहुँच जाओगे। यह तो घटाकार ना है, ये तो यह तो घटाकार ना है, यानी ये तो ठीक ऐसी यात्रा है जो जहाँ से शुरू होती है वहीं पर फिर समाप्त होती है। फिर तुम उस स्थान की कल्पना तो इसी आदर्श पर करते हो और इसी आदर्श पर करते हो और जब तुम्हें इस मूल ही में सुख नहीं मिलता तब अनुकरण में उसे कैसे पाओगे। यानी जब तुम्हें अपने मूल रूप में ही सुख नहीं मिल रहा तो भला किसी मार्ग का अनुसरण करके सुख कैसे पाओगे, कैसे पा सकते हो। मित्र यहाँ तो सुख के साथ दुख लगा है, पथिक से कहता है कि मित्र यहाँ तो सुख के साथ दुख लगा है और उससे सुख को अलग कर और उससे सुख को अलग कर लेने के उद्योग में भी एक सुख है। यानी अगर दुख से सुख को हटा लिया जाए और फिर सुख को पाने का प्रयास किया जाए तो उसका जो उद्योग है, परिश्रम है, सुख को पाने का जो परिश्रम, वो भी एक प्रकार का सुख है। जब उसे ही नहीं पा सकते तब वहाँ का निरंतर सुख तो तुम्हें एक अपरिवर्तनशील बोझ नहीं यातना हो जाएगी। लेखक कहता है कि जब तुम उसे ही नहीं पा सकते जो संसारिक सुख है, जब तुम इसको ही नहीं पा सकते तो वहाँ का निरंतर सुख जो हमेशा कायम रहता है, वो निरंतर सुख तो तुम्हें एक अपरिवर्तनशील बोझ, एक ऐसा बोझ लगेगा जो कभी खत्म नहीं होता, अपरिवर्तनशील रहता है, माने कभी बदलता नहीं। यही यात यही या, नहीं यातना हो जाएगी। फिर ये यातना वाली बात भी हो जाएगी, जब तुम यहाँ का आनंद नहीं पा पा रहे तो फिर पारलौकिक जगत का आनंद कैसे पाओगे। यानी बिना सांसारिक सुख के पारलौकिक जगत का आनंद भी नहीं हो सकता, ईश्वरीय राज्य का आनंद भी नहीं हो सकता। अरे बिना नव्यता में सुख कहाँ, लेखक कहता है बिना नव्यता में, यानी ईश्वरीय सुख तो अपरिवर्तनशील है, वो कभी घटता बढ़ता नहीं है, एक सा रहता है, सदा एक रस रहता है। तो फिर लेखक कहता अब कहता है कि अरे बिना नव्यता के सुख कहाँ, यानी जब कोई चीज़ बार बार नई चीज़ नहीं आ रही, नयापन नहीं आ रहा, तो फिर सुख कहाँ। तुम्हारी यह कल्पना और संकल्प नितांत मिथ्या और निस्सार है। लेखक कहता है ये जो तुम्हारी कल्पना है पारलौकिक जगत को, जगत के आनंद को पाने की, नितांत है, नितांत मिथ्या है, यानी बिल्कुल मिथ्या है और निस्सार है, इसमें कोई सार नहीं तुम्हारी बात में। और इसे छोड़ने में ही तुम्हें इतना सुख मिलेगा कि तुम छक जाओगे। लेखक कहता है इसे छोड़ने में ही तुम्हें बहुत सुख मिलेगा कि तुम छक जाओगे। अब लेखक यहाँ ये बात कर रहा है कि हम आनंद की खोज तो करते हैं लेकिन आनंद की इच्छा रखते हैं और इसी कारण से हमें आनंद नहीं मिलता। तो ये जो इच्छा है, यही छोड़ दो, यही कल्पना छोड़ दो, यही संकल्प त्याग दो। परंतु उसने मेरी एक न सुनी और अपनी राम पोटरिया उठाकर चलता बना। लेखक कहते हैं कि उस पथिक ने मेरी एक न सुनी और अपनी राम पोटरिया उठाकर चलता बना, अर्थात वो अपने मार्ग में आगे निकल गया। तो वीडियो यहीं तक। आशा है ये वीडियो आपको पूरी तरह समझ में आ गया होगा, पसंद आया होगा। यदि पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आगे अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार। जय हिंद, जय भारत, VandeMatram.